तो गाईज आज हम बात करने वाले हैं Royal Enfield की जो Interceptor है उसके कुछ Disadvantages के बारे में सबसे पहला Disadvantages है इसका Weight इसका जो Weight है वो Total है 202 kg और जब आप इसमें पेट्रोल फील करते हो और आप जब खुद बेटते हो तो इसका जो Weight है वो 500 kg की उपर जाता है तो गाईज इसकी वज़े से जो Bike है ये आपको Traffic में चलाने में थोड़ी सी मुश्किल देती है तो गाईज दूसरे अगर इसके Disadvantages की बात करो तो ये है इसका Rear Tire इसका जो Rear Tire है ये बहुत पतला है ये जो Bike है उसके Weight के Comparison में तो गाईज ये जो Tire है ये थोड़ा जाड़ा होना चाहिए था तो गाईज अगर तिसरे Disadvantage की बात करो तो इस Bike में आपको जो Gear Indicator है वो नहीं मिलेगा तो गाईज इस Bike में आते है 6 Gear तो आपकी Bike कौन से Gear में है ये आपको पता ही नहीं चलेगा उसके बात के अगर मैं Disadvantage की बात करो तो वो है इस Bike का Engine Hitting का इशू गाईज ये जो Bike का Engine है ये बहुत ज़्यादा हीट होता है तो उसकी वज़े से आप जो Traffic में है ये Bike आसानी से नहीं चला सकते हो